Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.
तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने क्या कहना चाह रहा है। If mean of the following frequency distribution is 1.46 then find the unknown frequency. Hindi medium वाले ध्यान रखें, यदि निम्न बारंबारता बंटन का माध्य 1.46 हो तो अज्ञात बारंबारताएं ज्ञात कीजिए, अज्ञात बारंबारताएं ज्ञात कीजिए। तो किस तरह से यहाँ पे सोल्व होगा वह अपन यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे आपको टेबल दे रखी है, यहाँ पे टू डिजिट मिसिंग है, वहां पे वन डिजिट थी क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर। तो यहाँ पे किस तरह से आपको सॉल्व करना है वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले x की वैल्यू अपन पुट करेंगे zero one two three four और फाइव। ओके, उसके बाद बात करेंगे f की वैल्यू 46, फिर यहां पे मिसिंग है, मिसिंग में अपन लिख देते हैं x और यहां पे लिख देते हैं y, फिर 25, फिर आपके सामने है 10, फिर है आपके सामने 5। अब यहां पे टोटली यानी योग दे रखा है, योग आपको दे रखा है 200। इन सभी को जोड़ने पर कितना योग आता है 200, मगर अपने पास x और y नहीं है, वो अपने को यहाँ पे गिवन है। अब x और f का अपन क्या कर देंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई, तो 46 का 0 के साथ करूंगा तो क्या आएगा 0, x का 1 के साथ करूंगा तो x, ठीक है, y का 2 के साथ करूंगा तो यहाँ पे आएगा 2y, 25 का 3 के साथ करूंगा यानी 75, 10 का 4 के साथ करूंगा यानी 40 और 5 का 5 के साथ करूंगा यानी 25। अब देखना किस तरह से सॉल्यूशन करना आपने को। तो यहां पे सबसे पहले लिखेंगे हियर, यानी हिंदी वाले लिखेंगे यहां पे, यहां यहां पे क्या करना है आपको, क्या चीज यहां पे गिवन दे रखी है, तो गिवन, गिवन क्या है, इन सभी को जोड़ने पर कितना आ रहा है 200, इन सभी को जोड़ने पर कितना आ रहा है 200। तो यहां पे जोड़ देंगे, x और y को तो जोड़ेंगे नहीं, तो 46, 25, 10 और 5 को जोड़ने पर कितना आएगा 86, 86 plus x plus y, x plus y और टोटली कितना हो जाएगा 200, कितना हो जाएगा 200। अब देखना यहां पे क्या होगा, x plus y is equal to 200 minus 86, 200 में से 86 निकाल देंगे तो क्या आएगा x plus y is equal to 114। तो ये होगी आपके सामने इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन फर्स्ट। अब आपको यहां पे दे रखा है मीन, क्या दे रखा है क्वेश्चन के अंदर, मीन दे रखा है 1.46, यानी हिंदी वाले लिखेंगे यहां पे माध्य, क्या लिखेंगे माध्य। अब देखते हैं यहां पे क्या होगा, फिर एफ एक्स को जोड़ना है, टोटली एफ एक्स को अपन यहाँ पे टोटल कर लेंगे, ऐड कर लेंगे, तो यहाँ पे क्या आएगा देखो 75, 25, 100 और यहाँ पे हो गया 140 और यहाँ पे क्या है एक्स प्लस टू वाई, यानी मैं यहाँ पे लिख रहा हूं 140 प्लस एक्स प्लस टू वाई, कितना आ रहा है 140 प्लस एक्स प्लस टू वाई, यानी अपना फॉर्मूला क्या था यहाँ पे X bar is equal to sigma F X upon sigma F. अब देखते हैं आगे यहाँ पे कर रहा हूं मैं किस तरह से करना आपको सॉल्यूशन। अब देखना यहाँ पे किस तरह से होगा। Sigma F X, sigma F X अपने पास कितना है यहाँ पे 140 plus x plus two Y और सिग्मा एफ अपना कितना दे रखा है 200, कितना दे रखा है 200, यानी कितना हो गया 200 और एक्स बार अपने पास कितना है यहाँ पे 1.46, तो वो लिख देंगे 1.46 इज इक्वल टू, ठीक है 1.46 is equal to 140 plus x plus two y upon 200। अब 200 का 1.46 के साथ क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहां पे हो जाएगा 200 multi 1.46 is equal to 140 plus x plus two y. अब क्या होगा, इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके सामने आएगा 292 is equal to 140 plus x plus two y. अब 140 यहां ले आऊंगा यानी माइनस हो जाएगा 292 minus 140 is equal to x plus two y. अब 292 में 140 निकाल देंगे तो आपके सामने आएगा 152 is equal to x plus two y. ये हो गई आपकी इक्वेशन सेकंड। अब यहाँ पे इक्वेशन सेकंड और यहाँ पे इक्वेशन फर्स्ट, यानी यहां लिखूंगा from equation first and second, first and second, यानी सेकंड में से फर्स्ट को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो यहां पे लिखता हूं मैं 152 is equal to x plus two y, फिर इक्वेशन फर्स्ट लिख रहा हूं आपके सामने 114 is equal to x plus y, यानी अब क्या होगा यहाँ पे प्लस का है माइनस माइनस और माइनस, एक्स से एक्स कट गया, टू वाई में से वाई निकल जाएगा तो वाई आएगा, और 152 में से 114 आपके निकल जाएंगे, यानी आपके सामने कितना आएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना आएगा 12 में 4 गया तो 8, ठीक है, और यहाँ पे बचेगा 38, कितना आएगा 38, यानी आपके सामने y की वैल्यू क्या आ गई 38, y की वैल्यू क्या आ गई 38। अब क्या करना है, ये y की वैल्यू जो है वो इक्वेशन फर्स्ट या इक्वेशन सेकंड के अंदर पुट कर दीजिए, आपकी वैल्यू आ जाएगी x की। तो कैसे आएगी वो भी अपन थोड़ा देख लेते हैं। तो put इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन फर्स्ट के अंदर पुट कर रहा हूं। तो इक्वेशन फर्स्ट क्या है, x plus y is equal to one hundred fourteen, यानी y की वैल्यू 38 है, x plus thirty eight is equal to one hundred fourteen, और यहाँ क्या हो जाएगा, x is equal to one hundred fourteen minus thirty eight, क्या हो जाएगा 38। तो 114 में 38 निकाल देंगे तो आपके सामने क्या आंसर आएगा, x is equal to seventy six, x is equal to क्या आएगा 76, यानी y की वैल्यू क्या आएगी 38 और x की वैल्यू क्या आएगी 76, यानी 76 और 38 यहाँ पे रख के आप चेक कर सकते हो क्या 200 हो रहा है, तो बिल्कुल वही आंसर आपको मिलेगा, 200 ही मिलेगा। तो यह सही है दोनों आंसर, वो आप चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन करना था। तो स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो आप बिल्कुल ले सकते हैं, और आपने सब्सक्राइब नहीं किया मेरा चैनल तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन देखने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूले मित्रों। जय हिंद, जय भारत, khyati Classes.